इस वीडियो में है Class 10th की एक्सरसाइज 1.2 का क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन में दिया है explain why seven into eleven into thirteen plus thirteen and seven into six into five into four into three into two into one plus five are composite numbers. Question number 6 में हमें एक्सप्लेन करना है कि जो भी हमें ये फर्स्ट वाला और सेकंड वाला नंबर दिया गया है ये कंपोजिट नंबर्स क्यों हैं। कंपोजिट नंबर्स क्या होते हैं? ऐसे सभी नंबर्स जिनका 1 के अलावा कई सारे फैक्टर्स होंगे उनको कंपोजिट नंबर कहा जाएगा। सो क्वेश्चन नंबर 6 के सॉल्यूशन में सबसे पहले जो भी हमें ये दो नंबर दिए गए हैं इनको सोल्व करना पड़ेगा। पहले फर्स्ट वाले नंबर को सोल्व करते हैं। फर्स्ट वाला नंबर है हमारा सेवन इंटू में इलेवन इंटू में थर्टीन प्लस में थर्टीन। इसको सोल्व करना बिल्कुल सिंपल है गाइज, मल्टीप्लाई और प्लस ही तो करना है, लेकिन सिंपल वे में सोल्व करते हैं। 13 यहाँ पर मैं कॉमन ले लेता हूँ, आप देख सकते हो इस वाले टर्म में 13 है और यहाँ पर भी 13 है। मैंने 13 को कॉमन ले लिया। 13 को कॉमन लेने पर बचेगा क्या? इसमें से 13 को कॉमन लिया है तो 7 इंटू में 11 बच जाएगा। यह आ गया 7 इंटू में 11 प्लस का साइन यहाँ पर एज इट इज़ लगा दूंगा, ये आ गया प्लस का साइन। यहाँ पर 13 है, कॉमन हम 13 ले चुके हैं तो यहाँ पर आ जाएगा गाइज हमारा 1, ब्रैकेट क्लोज करेंगे। अब सिंपली 13 हमारा as it is seven into eleven, seven को 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा 77 प्लस का 1 एज इट इज़। आगे सोल्व करेंगे तो 13 एज इट इज़, 77 को 1 में ऐड करेंगे, 77 प्लस में 1 ये हो जाएगा 78। 78 हमारा प्राइम नंबर तो नहीं है, यानी इसके फैक्टर्स किए जा सकते हैं। सो 78 के फैक्टर्स एक साइड में यहाँ पर कर लेते हैं। 2 से करेंगे 39 आ जाएगा, 3 से करेंगे 13 आ जाएगा, फिर 13 से करेंगे तो आएगा 1। यानी जो भी हमारा ये 78 नंबर है इसको प्राइम फैक्टर्स के रूप में लिखा जा सकता है, प्राइम फैक्टर्स की फॉर्म में लिखा जा सकता है। सो यहाँ पर 13 हमारा एज इट इज़ लिखेंगे, मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे। 78 को मैं किस तरह से लिखूंगा, 2 इंटू थ्री इंटू थर्टीन। सो यहाँ पर आ जाएगा मेरा 2 इंटू में 3 इंटू में 13। अगर इन तीनों नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे एक दूसरे से तो हमारा 78 ही बनेगा। आप यहाँ पर देख सकते हो जो भी हमारा ये नंबर है इसका 1 के अलावा कई सारे फैक्टर्स हैं, 1 के अलावा इसके कई सारे फैक्टर्स हैं, तो ये कंपोजिट नंबर होगा। बिल्कुल इसी तरह से हमारा जो सेकंड वाला नंबर है इसको भी सोल्व करते हैं। यहाँ पर करता हूँ, लिखता हूँ इसे 7 इंटू में 6 इंटू में 5 इंटू में 4 इंटू में 3 इंटू में 2 इंटू 1 प्लस में 5। इस नंबर को भी हम सोल्व करेंगे। ये रफ वर्क जो किया है हटा देता हूँ, इसे रब कर देता हूँ। आप यहाँ पर देखो इस वाले टर्म में 5 आता है और यहाँ पर भी 5 है, यानी इसको सोल्व करने के लिए हम 5 कॉमन ले सकते हैं। 5 कॉमन लेने पर बचेगा क्या, यहाँ से हमने 5 कॉमन ले लिया है तो 7 into six into four into three into two into one हमारा बचेगा। 5 यहाँ पर नहीं लिखेंगे तो 7 इंटू में 6 इंटू में 4 इंटू में 3 into two into one आ जाएगा। इसके बाद प्लस का साइन लगा देंगे, ये प्लस का साइन एज इट इज़ फाइव हम कॉमन ले चुके हैं तो इस फाइव की जगह पर आ जाएगा वन, ब्रैकेट करेंगे क्लोज। अब सिंपली गाइज आगे सॉल्व करना बिल्कुल सिंपल है, फाइव से फाइव यहाँ पर एज इट इज़ आएगा। जो भी हमारे ये नंबर्स हैं seven into six into four into three into two into one, जिनके बीच में मल्टीप्लाई का साइन लगा है, सभी को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा one thousand eight. One thousand eight सभी को मल्टीप्लाई करने पर आ गया और प्लस का वन ये हमारा एज इट इज़ यहाँ पर लिख देंगे, ब्रैकेट करेंगे क्लोज। इसके बाद यहाँ पर फाइव आ जाएगा और जो भी वन थाउजेंड एट प्लस में वन है ये क्या हो जाएगा हमारा वन थाउजेंड नाइन। यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी हमारा ये नंबर था इसके वन के अलावा दो फैक्टर हैं, यानी कि ये हमारा कंपोजिट नंबर होगा। दोनों नंबर्स में आप देख सकते हो वन के अलावा कई सारे फैक्टर्स हैं, यहाँ पर भी वन के अलावा कई सारे फैक्टर्स हैं, यानी कि ये दोनों नंबर्स कंपोजिट नंबर्स होंगे। लास्ट में यहाँ पर लिख देंगे दोनों नंबर्स से related, both numbers are composite as they have many factors other than one. जो भी हमारे ये दोनों नंबर्स हैं ये कंपोजिट होंगे क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हो वन के अलावा इनके कई सारे फैक्टर्स होते हैं। सो, जो भी हमें ये दो नंबर्स दिए गए थे ये दोनों कंपोजिट नंबर्स हैं और क्यों हैं इसका रीज़न हमने यहाँ पर लिख दिया है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स हो गया कंप्लीट।